हेलो फ्रेंड्स, मैं भूमिका भूमिका मेकओवर से। आप सब लोग कैसे हैं? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से आप डी टेन फेशियल या क्लीनअप कर सकते हैं। सबसे पहले आपको क्लींजर लेना है। बैंड वगैरह लगाने के बाद आपको अच्छे से क्लींजर लेके आपको अच्छे से मसाज करना है। और हमेशा ये ध्यान रखना, जब भी आपने क्लींजर लेना है तो उसको अच्छे से पाँच से सात मिनट उसकी मसाज करके आपको अच्छे से मसाज करनी है। इस तरीके से आपको मसाज करके आपको, ऐसा नहीं है कि आप कॉटन में या टिश्यू में क्लींजर लेके फेस को क्लीन करो। मसाज करने से ये होता है कि अच्छे से जो डस्ट वगैरह होता है, एक्स्ट्रा टैनिंग या कुछ भी होता है आपके फेस पे, मेकअप होता है किसी भी चीज़ का या कुछ भी है, वो सारा रिमूव हो जाता है मसाज से। तो अच्छे से पाँच से सात मिनट आप अच्छे से मसाज करो क्लींजर की। उसके बाद, और देखो हमेशा हर किसी कस्टमर का मैंने मैसेज देखा है कि वो हमेशा पूछते हैं कि आप घर में, आप कुछ भी घर में कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, कोई भी फेशियल करते हो, कुछ भी कर सकते हो, बट आपको नॉलेज होनी चाहिए उस चीज़ की। पार्लर में और घर में यही फ़र्क होता है। सैलून वाले जब भी फेशियल करते हैं तो वो क्लाइंट की जिस चीज़ की उसके फेस को नीड होती है वो उस चीज़ को देख के करते हैं कि हाँ, अगर हमारे कस्टमर को एक्ने के हैं, एक्ने है तो हमें एक्ने का फेशियल करना है, अगर टैनिंग है तो हमें टैनिंग का करना है, अगर फेशियल उनको फेस पे ग्लो चाहिए तो ग्लो का फेशियल करना है। ऐसा नहीं है कि आप इस टाइम पे गर्मियाँ हैं तो आपको डी टेन है, ऐसा नहीं है। आप कहीं गए हो, आपको टैनिंग हो रखी है तो आप डी टेन करो, वरना नॉर्मली आप ग्लो का फेशियल लो, anti-tan, बहुत सारी चीज़ें, बहुत फेशियल हैं। तो आप अपनी स्किन की, पहले आप अपनी स्किन को देखो, उसके बाद उस हिसाब से आप फेशियल लो। तो लोग नॉर्मली क्या होता है कि सैलून में और घर में यही फ़र्क होता है कि सैलून वाले जब भी फेशियल करते हैं उनका यही होता है कि वो कस्टमर की नीड के हिसाब से करते हैं कि उनको किस चीज़ की नीड है इस टाइम पे। इस तरीके से क्लींजर से मैं मसाज करने के बाद हमें फेस को अच्छे से साफ़ कर लेना है। इस तरीके से अच्छे से साफ़ करने के बाद हमें टिश्यू से अच्छे से उसको क्लीन कर लेना है। इस तरीके से, इस तरीके से फेस को अच्छे से क्लीन करने के बाद आपको स्क्रबिंग करनी है। और डी टेन में ऐसा कुछ नहीं कि बहुत ज़्यादा होते हैं। क्लीनअप में जो होता है आपका स्क्रब होता है, आपका पैक होता है, आपका क्लींजर। कई बार क्या होता है कि आप क्लीनअप की आप किट लेकर आते हो तो उसमें क्लीनअप क्लींजर भी नहीं होता है। तो सैलून में क्या होता है कि क्लींजर नहीं है तो हमने अपना क्लींजर लगा दिया, अगर जेल नहीं है, अगर कस्टमर को कई बार क्या होता है स्क्रबिंग के बाद कभी भी आप अपनी स्किन को आप नॉर्मल मत छोड़ो बिना पैक के या बिना क्रीम के। कई बार क्या होता है कि डी टेन में सिर्फ पैक ही आता है और स्क्रब आता है और उसके अलावा कुछ नहीं आता। बट ऐसा नहीं है, आपको क्लींजर से फेस को क्लीन भी करना है और स्क्रबिंग करने के बाद आपके फेस को किस चीज़ की नीड है आपको वो भी आपको देखना है। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो हमेशा ये ध्यान रखो कि स्क्रबिंग के बाद आपको क्रीम से मसाज करनी है। हम पार्लर में क्या होता है कि क्लाइंट को कई बार बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन होती है तो ऐसा नहीं है कि हमारी किट में कई बार उतना सामान आता भी नहीं है, उतनी चीज़ें किटों में होती भी नहीं। किट में कई बार होता है कि जेल है, क्लींजर है, नहीं होती। तो कई बार ऐसा होता है कि क्लाइंट की बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ड्राई स्किन है तो हम अपनी तरफ से उनको कैप्सूल देते हैं विटामिन सी के। तो ये चीज़ें भी आपको हमेशा ध्यान में रखनी है कि विटामिन सी के या विटामिन ई का कैप्सूल लगाओ जिससे कि स्किन ड्राई है तो वो ठीक हो। देखिए इस तरीके से आपको मसाज करनी है और हमेशा ये ध्यान रखना है जब भी आप स्क्रबिंग करते हो फेस पे, हमेशा फिंगर की हेल्प से आप स्क्रबिंग करें। कभी भी स्क्रब को आप बहुत हार्ड हाथों से ना करें, क्योंकि स्क्रब वैसे ही कई कई कंपनियों के बहुत हार्ड स्क्रब होते हैं, तो ये चीज़ बहुत ध्यान में रख के करनी होती है। स्क्रब को आप फेस पे ज़्यादा ना रगड़ें, हमेशा स्क्रबिंग आपकी पाँच से सात मिनट हो, इससे ज़्यादा आपको स्क्रब कभी भी नहीं करना चाहिए। और हमेशा ये ध्यान रखो जब भी आपको स्क्रब करना है, जब भी आपको स्क्रबिंग अपने फेस पे करनी है तो आपको हमेशा फिंगर से करना है। ऐसा नहीं है कि आपको अच्छे से खूब मसाज करनी है, ये बहुत ध्यान रखना है। और बहुत हल्के हल्के हाथों से करो स्क्रबिंग, जब भी करो, बहुत स्क्रबिंग हो या क्रीम हो, आप हमेशा हल्के हल्के हाथों से करो और बहुत रिलैक्स। जितना आप आराम आराम से फेशियल करोगे, जितना आप, ये देखो मैंने वीडियो को थोड़ा सा स्पीड बढ़ा रखी है, वरना बिल्कुल आप हल्के हल्के हाथों से मसाज करो, क्योंकि जितना आप हल्के हल्के हाथों से करोगे उतना ही क्लाइंट को रिलैक्स मिलेगा। और रिलैक्स मिलेगा तो आपके फेस की जो भी नसें वगैरह हैं वो आपकी नसें ब्लड सर्कुलेशन होगा तो आपके फेस में ग्लो आएगा। तो ये चीज़ें आपने हमेशा ध्यान रखनी है कि जितने आप करोगे आराम से, जितना आराम से आप फेस पे मसाज करोगे उतना ही आपके फेस पे ग्लो आएगा। हमेशा ये चीज़ें ध्यान रखनी है। इस तरीके से आपको मसाज करनी है फेस की। और ये वीडियो इतनी लंबी हो जाती है, वैसे नॉर्मली आप क्लीनअप कितना भी छोटा हो फिर भी आपको क्लीनअप में कम से कम भी आपको आधे से पौन घंटा लगता ही लगता है। बट ये कि मुझे काट काट के दिखानी पड़ेगी, ज़्यादा लंबी ना हो वीडियो, तो इन चीज़ों का भी बहुत ध्यान रखना है कि ज़्यादा लंबी वीडियो ना हो। और हमारे सैलून में हर तरीके का फेशियल होता है, ऐसा नहीं है कि खाली डी टेन ग्लो के लिए होता है, एक्ने के लिए होता है, हर तरीके की जो प्रॉब्लम होती है कस्टमर की, bridalmakeup, ऑल सर्विसेज। इस तरीके से आपको मसाज करनी है फेस की।
और हमेशा फिंगर से स्क्रबिंग जब भी करनी है आपको फिंगर की हेल्प से करनी है, इस तरीके से। और हमेशा कोई भी जब भी स्क्रब करते हो या क्रीम से मसाज करते हो तो आपको हमेशा ये चीज़ ध्यान रखनी है कि हमेशा उसको एंड में हमेशा आइज़ वगैरह पे उसको करें, फिर फेस को क्लीन करना है इस तरीके से अच्छे से साफ़ करके। और हमेशा फेस को जब भी आप क्लीन करते हो तो ये ध्यान रखें, फेस के ऊपर जितना भी स्क्रब होता है साफ़ करने के बाद भी आपको अच्छे से उसको झाड़ देना है, क्योंकि जब आप मसाज करोगे तो क्योंकि देखो स्क्रबिंग हमेशा फिंगर की हेल्प से होती है, बट जब क्रीम से मसाज करते हो तो आप थोड़ा सा हाथ अपना टाइट कर सकते हो, जैसे क्लाइंट के हिसाब से कि क्लाइंट को कैसा चाहिए। तो इस तरीके से अगर किसी क्लाइंट को अगर ज़रूरत है स्क्रब उसकी स्टीम की तो आप स्टीम दो, नहीं ज़रूरत है तो मत दो, क्योंकि देखो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। अगर किसी क्लाइंट की अगर ऑयली स्किन है, उसके वाइट हेड ब्लैक हेड्स बहुत हैं, तो आपको स्टीम देनी ही होगी, क्योंकि स्टीम से ये जो आपके ब्लैक हेड्स होते हैं, वाइट हेड होते हैं, ये अच्छे से फूल जाते हैं तो बहुत ईजीली निकल जाते हैं। तो इनके फेस पे ज़रूरत नहीं थी, तो इसलिए मैंने स्टीम की जगह बिल्कुल गुनगुना पानी दिया कि फेस में स्क्रबिंग किए तो अच्छे से स्क्रब निकल जाए, जो एक्स्ट्रा वगैरह जो भी हो, इस तरीके से। बट इनके वाइट हेड नहीं थे। और मैं ये हमेशा बता दूं कि किसी भी कस्टमर को अगर वाइट हेड नहीं होते तो आपको ज़रूरी नहीं है कि उनको करना है। जिनको ज़रूरत नहीं है तो उनको आपको वाइट हेड निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है। जिनको ज़रूरत है तो आप उनको निकालो, क्योंकि जिनके फेस पे ज़रूरत नहीं है, बेवजह आपको उनको वाइट हेड निकाल के स्किन में पोज होते हैं, इस तरह ओपन होते हैं, तो ये हमेशा ध्यान में रखें। जिनको ज़रूरत है तो आप उनको निकालो, जिनके नहीं है फिर उसके बाद आपको फेस पे कोई भी स्प्रे, इनकी नॉर्मल स्किन थी तो मैंने रोज़ वाटर डाला। देखिए यही सबसे बड़ा फ़र्क होता है। आप सैलून में जाते हो तो हमें हमेशा ये ध्यान रखना होता है हमारे कस्टमर को किस चीज़ की नीड है, किस चीज़ की है हमारा फेस। अब ऐसा नहीं कि किट में अगर दो चीज़ें हैं तो हमें वो दो चीज़ें ही करनी है, तीन चीज़ें तो तीन ही करनी, नहीं। अगर हमें लगता है कि क्लाइंट की स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो देखो हम कैप्सूल भी लगाते हैं, ऑयल भी लगाते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, क्योंकि हमें उनको रिज़ल्ट देना है। और क्लाइंट भी रिज़ल्ट के चक्कर में ही सैलून में आता है इतने, वरना वो घर में भी इजीली कर सकता है कोई भी चीज़। तो हमेशा ये चीज़ें आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि सैलून और घर का यही होता है कि अगर हमें लगता है इसको टोनर की ज़रूरत है तो टोनर लगाते हैं। अब मैंने स्क्रबिंग करने के बाद मैंने जेल लिया, इसमें इस वाले डी टेन में नहीं था, इसमें सिर्फ स्क्रबिंग थी और आपका डी टेन का मास्क था, तो इसमें नहीं थी। मैंने स्क्रबिंग करने के बाद उनको ज़रूरत नहीं थी तो मैंने स्टीम देने के बाद जेल से मसाज कर दी। आपको जेल से हल्के हाथों से, वो भी जब ऑयली स्किन है या नॉर्मल है, आपको जेल कभी भी आपको ड्राई स्किन पे जेल नहीं लगाना। और मैं आपसे एक चीज़ और कि हमेशा अगर ड्राई स्किन होती है तो आप हमेशा ये चीज़ ध्यान रखो कि क्रीम की जो मसाज होती है उसमें आप पानी का यूज़ बिल्कुल ना करें।
आप हमेशा ये चीज़ ध्यान रखो कि स्किन एक्स्ट्रा ड्राई है तो आप उसमें पानी का यूज़ ना करें। अगर आपको हाथ को, आपके हाथ का मतलब नहीं चल पाते तो आप हल्का सा मिल्क ले लो, कच्चा दूध लेने से आप उसकी मसाज करो तो उससे बहुत अच्छा रिजल्ट होगा और स्किन में अच्छी मतलब मॉइस्चर आएगा। तो ये चीज़ें हमेशा ध्यान में रखनी होती है छोटी छोटी सी कि सैलून में कई बार हम अपने कस्टमर को ऑरेंज जूस होता है उससे मसाज करते हैं, कई बार कच्चा दूध होता है, तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ध्यान में रखने की होती है। खाली ऐसा नहीं कि कोई भी किट आई और आपने कर दी। तो ये चीज़ें बहुत ध्यान में रखने का होता है कि आपको कच्चा दूध हो गया, विटामिन सी के कैप्सूल हो गए, कुछ कुछ चीज़ें अपने फेशियल में ऐड करने से बहुत अच्छा इफेक्ट आता है इन छोटी छोटी चीज़ों से। इस तरीके से आपको अच्छे से मसाज करनी है फेस की। और मसाज कम से कम जब फेशियल की मसाज होती है कम से कम आपको दस, दस मिनट से दस से पंद्रह मिनट क्लाइंट की बड़े हल्के हल्के हाथों से मसाज करनी है। आइज़ के ऊपर बहुत अच्छे से मसाज करनी है, क्योंकि जितना क्लाइंट को रिलैक्स मिलेगा उतना ही फेस पे ग्लो आएगा। तो इस चीज़ को हमेशा आप ध्यान रखें। इस तरीके से मैंने ये वीडियो बहुत ज़्यादा इस टाइम पे काटी है, वरना आप हल्के हाथों से आप आराम से कस्टमर को लेट के लाइट वगैरह बंद करके आप अच्छे से मसाज करो कि इस फेस पे जितना क्लाइंट को रिलैक्स मिलेगा उतना ही ग्लो आएगा। तो आपको ये चीज़ें हमेशा ध्यान रखनी है और हमेशा अपने जब भी मसाज करो प्रेशर पॉइंट के साथ आप अच्छे से मसाज करो, क्योंकि देखो आप प्रेशर पॉइंट के साथ मसाज करोगे आपकी नसें खुलेंगी, नसें खुलेंगी, आपका ब्लड सर्कुलेट होगा तो आपके फेस पे ऑब्वियसली ग्लो आएगा। तो ये चीज़ें होती हैं। देखो इसीलिए बोलते हैं कि घर के, घर में और पार्लर में बहुत फ़र्क होता है, क्योंकि देखो पार्लर के लोगों को नॉलेज होती है, बस नॉलेज का फ़र्क होता है और किसी चीज़ का कोई ऐसा नहीं है कि मैं आपसे बोलूँ कि नहीं घर में नहीं हो सकता, सब कुछ घर में हो सकता है, बट ये ध्यान रखनी होती है चीज़ें। देखिए इस तरीके से अच्छे से मसाज करने के बाद आप पहले फेशियल में देखो और आप देखो, इसके बाद हमें मास्क लगाना है इसका डी टेन का अच्छे तरीके से मास्क लगाने के बाद इस तरीके से ये मास्क लगाने के बाद अच्छे से फेस को मास्क अप्लाई करने के बाद इस तरीके से, और हमेशा ये ध्यान रखना है हमेशा मास्क ऊपर की तरफ लगाना है, इस तरीके से ऊपर की तरफ लेके जाना है, ऊपर की तरफ मास्क लगा के आपको। ये छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं जो बहुत ज़्यादा मतलब ध्यान में रखने की होती हैं, पर इसको आप नज़रअंदाज करते हो फिर बाद में लगता है कि ग्लो नहीं आया फेस पे। तो ये छोटी-छोटी सी चीज़ें होती हैं जो कि घर पे नहीं इंसान पता होता लोगों को, और सैलून वालों को नॉलेज होती है इन चीज़ों की, तो इसलिए, इसलिए ये फ़र्क होता है ग्लो का कि सैलून में जाके आप नॉर्मल क्लीनअप भी करा कर आते हो तो आपके फेस पे रिजल्ट नज़र आता है। इस तरीके से ये देखिए, अच्छे से पैक को अप्लाई कर लो इस तरीके से। अच्छे से पैक लगाने के बाद आपको आइस पैक रखना है अपनी आंखों पे, क्योंकि आइस पैक रखने से दो फ़ायदे होते हैं। एक तो आंखों को बहुत रिलैक्स मिलता है, दूसरा जो जितनी भी एक्स्ट्रा स्किन वगैरह मतलब क्रीम आपकी होती है वो सारी जो भी आंखों में होती है रोज़ वाटर रखने से वो सारी एक्स्ट्रा स्किन क्रीम निकल जाती है आपकी। अब देखो ये डिटेन करने के बाद मेरे फेस का ग्लो देखो, कितनी टैनिंग मेरे फेस की साफ़ हो गई और अच्छे तरीके से इसका। तो यही होता है, जिस चीज़ की आपको नीड है वो आप कीजिए। Thank you so much.